बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। तो जी व्यूअर्स, जैसा कि आप देख ही चुके हैं टाइटल में कि आज हम बना रहे हैं मज़ेदार सी खीर। इसके लिए मैंने कुल चार किलो जो दूध लिया है वो मैंने बर्तन में डाल लिया है और साथ ही आंच जो है वो चला ली है ताकि ये दूध जो है वो अच्छी तरह से इसको बॉयल आ जाए। जब दूध अच्छी तरह से बॉयल आ जाएगा, पकना शुरू हो जाएगा, फिर इसमें शामिल करेंगे बाकी की चीज़ें जिसकी मैं बता रही हूँ। इसमें है जी इलायची, बादाम और पिस्ता। इन सारी चीज़ों को जो है हम थोड़ा सा पीस लेंगे और इनको शामिल करेंगे इसके अंदर। लेकिन इसमें से कुछ जो है उसको काट के रख लेंगे ताकि इसको गार्निशिंग में इस्तेमाल कर सकें हम लोग। और नेक्स्ट जो है चीनी है जो कि मैंने एक कप ली है और इसके अलावा इसमें चावल हैं जो कि मैंने भिगो के रख लिए हैं। एक पाव के करीब तकरीबन चावल जो है इसमें शामिल करेंगे हम। ये सारी चीज़ें हैं जो कि इसके लिए चाहिए इस और जो कि प्रिपेयर करके मैंने एडवांस में रख ली थी। अब दूध में तकरीबन बॉयल आने वाला है, जैसा कि आप देख सकते हैं तकरीबन बॉयल आ चुका है इसका। अभी हम जब इसका बॉयल आ जाएगा तो हम इसमें नेक्स्ट जो है चावल शामिल करेंगे जो कि मैंने पहले से ही भिगो के रख दिए थे। मैं खीर में चावल बॉयल करके नहीं डालती, शुरू में जब इसको दूध को गर्म करती हूँ तभी इसमें शामिल कर देती हूँ, जब दूध को एक दो बॉयल आ चुके होते हैं तब। जैसा कि आप देख सकते हैं कि दूध को बॉयल आ रहा है। इसी तरह दो तीन बॉयल आने के बाद हम इसमें जो है वो शामिल कर देंगे चावल, जो कि मैंने तकरीबन एक पाव एक पाव के करीब लिए हैं। इसकी बेहतरीन जो बनाने का तरीका ये है खीर का कि जितना आप दूध लें उससे बहुत कम जो है वो चावल लें, ज़्यादा सारे चावल ना शामिल करेंगे क्योंकि इस तरह फिर उसका जायका नहीं बनेगा, बस चावल ही चावल लगेंगे वो इसके अंदर। ये हम इसमें शामिल करें चावल। ये आप देख सकते हैं कि दूध जो है उसमें बॉयल आ रहा है, दूध पक रहा है। इसी तरह हम इसको पकने देंगे थोड़ी देर के लिए नॉर्मल आंच पे, ताकि चावल जो हैं वो भी बॉयल हो जाएं, इसके अंदर अच्छी तरह से पक जाएंगे वो।
ये देखें, चावल जो हैं तकरीबन पक चुके हैं। एक तरह से उबाल की तरह जैसे उबाल के होते हैं वैसे हो चुके हैं, उबल चुके हैं। अभी नेक्स्ट जो है हम इसमें डालेंगे ये जो मेवा जात हैं वो उसको थोड़ा से उसके कुछ हिस्सा जो है हम पीस लेंगे, पिस्ता और बादाम वगैरह। इसमें चार से पाँच अदद जो है इलायची शामिल करूँगी, उससे इसका टेस्ट जो है वो बहुत ही यमी आएगा, फ्लेवर उसका जो है बहुत अच्छा आएगा। देखिए जी, चार अदद जो है वो इलायची जैसा कि मैं पहले बता चुकी हूँ। अभी ये है ग्राइंड हो चुके हैं, बिल्कुल बारीक बारीक पिस चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, दूध जो है उसमें बॉयल आ चुका है, अच्छी तरह से चावल पक चुके हैं। हम इसमें चीनी शामिल करेंगे हस्बे ज़ायका, जितनी आप उसमें चाहें कि आप, कुछ लोग जो हैं वो ज़्यादा खाना पसंद करते हैं मीठा, कुछ कम खाते हैं, अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप इसमें शामिल कर सकते हैं। अभी हम इसमें शामिल करेंगे वो पिस्ता और बादाम वगैरह जो हमने ग्राइंड करके रख लिए थे। अभी इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें जल्दी से फ़ौरन से मिक्स करेंगे ताकि ये गुठलियाँ ना बन जाएँ और फिर वो अच्छी तरह से मिक्स नहीं होंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं खीर अच्छी तरह बन चुकी है और मैंने इसको कर लिया है डिश आउट। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट करके बताएं।